हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में IEX के स्टॉक के बारे में। तो आज दोस्तों बाजार की गिरावट में हम कह सकते हैं IEX ने भी अच्छा खासा अपना हिस्सा लिया, पार्टिसिपेशन किया और शेयर आज साढ़े नौ परसेंट तक गिरता हुआ नजर आया। नाइन एंड हाफ परसेंट दोस्तों आज स्टॉक क्रैश हो गया और कह सकते हैं यहाँ पर इतनी बड़ी गिरावट क्यों देखने को मिली, काफ़ी लोग समझ रहे हैं कि बाजार के कारण, लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ ऐसी खबरें निकल कर आई है जो दोस्तों कंपनी को बहुत ज़्यादा मतलब हम कह सकते हैं ख़राब कर सकती है। ये खबर कंपनी के शेयर के ऊपर बहुत बड़ा असर डाल सकती है। तो ऐसी वो खबर क्या है वो हम समझेंगे दोस्तों इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो को देखिएगा पूरा ज़रूर। तो फ्रेंड्स IEX पिछले कुछ अगर आप लास्ट एक महीने में देखेंगे तो लग रहा था कि बढ़िया कर रहा है, स्टॉक के अंदर मूव आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो इसका एक लो बना था अराउंड जो इसका बावन हफ्ते का लो है वो 116 का है, राइट। तो 116 का जो लो बना था उससे स्टॉक में रिकवरी हमको देखने को मिली और स्टॉक लग रहा था कि अब बढ़िया करता हुआ नजर आएगा, स्टॉक में प्रॉब्लम्स खत्म हो गई है। लेकिन आज फिर ऐसी एक खबर निकल कर आती है जिसके कारण दोस्तों शेयर जो लगा लग रहा था कि तेज़ी करेगा वो तेज़ी से फिर नीचे आ जाता है। तो ऐसा हुआ क्या, सबसे ज़्यादा आपको ये समझना पड़ेगा। तो दोस्तों ये वही खबर है जो पहले भी शेयर को एक बार एक दो बार गिरवा चुकी है और एग्जैक्टली फिर से वही खबर निकल कर आई है। आज दोस्तों जी बिजनेस पर इंटरव्यू हो रहा था union power minister R K Singh का और उनके द्वारा कहा गया कि मार्केट कपलिंग लाई जाएगी या फिर आप कह लीजिए एक यूनिफॉर्म मार्केट क्रिएट किया जाएगा फॉर द मतलब पावर एक्सचेंज। अब ये बात ध्यान रखिएगा, IEX एक पावर एक्सचेंज है और इनके पास ऑलमोस्ट 90% का मार्केट शेयर है, कितना, 90% का। और जब दोस्तों यहाँ पर मार्केट कपलिंग को लिया जाएगा यानी एक पूरा यूनिफॉर्म मार्केट क्रिएट कर दिया जाएगा तो IEX के पास जो मोनोपोली है वो बेसिकली चली जाएगी। और जो कंपनी पहले देखिए प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन करता है ओवरऑल, आप ये समझ सकते हैं कि वो जो कंपनी के पास एक बड़ी पावर है वो इस कंपनी के हाथ से जाती हुई नजर आएगी। और ये डर दोस्तों आज बाजार के अंदर बढ़ता हुआ नजर आया और जैसे ही ये इंटरव्यू हुआ उसके बाद शेयर में आपको तेज़ी से गिरावट देखने को मिली। लेकिन उनकी तरफ साफ साफ कहा गया है कि एक क्लियरिंग प्राइस बनाई जाएगी for buyers and sellers in all exchange operating in an area will be implemented soon. इसका मतलब ये है कि सरकार बिल्कुल मार्केट कपलिंग की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है, एक यूनिफॉर्म मार्केट क्रिएट करने की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। और इसके कारण दोस्तों जो शेयर है वो आज इस प्रकार से गिरता हुआ नजर आया। इतना तेज़ी से दोस्तों स्टॉक जो है वो आज फॉल हुआ है। अगर आप साफ देखेंगे in the beginning of June last year जो IEX था वो 10% तक गिर गया था। क्यों? बिकॉज पहले भी दोस्तों ऐसा डायरेक्शन निकल के आया था कि जो CERC है यानी सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन, वो इंप्लीमेंट करने वाला है market coupling in a timely manner. अब मार्केट कपलिंग को थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं। मार्केट कपलिंग का मतलब यही है कि बेसिकली एक सिंगल पावर ट्रेडिंग एंटिटी होगी जो ओन्ड किसके द्वारा होगी, बाय द गवर्नमेंट, जहां पर प्राइस डिस्कवरी होगी, जहां पर हम कह सकते हैं पावर जो है वो डिस्पैच होगा short term to short term power trading platforms including IEX। यानी सरकार बेसिकली एक प्लेटफॉर्म क्रिएट कर देगी, जो प्लेटफॉर्म मान लीजिए अभी IEX के पास है वो प्लेटफॉर्म IEX से छिनकर सरकार के पास हो जाएगा, यानी सरकार उस प्लेटफॉर्म को चलाएगी। और फिर दोस्तों जो प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन है वो बेसिकली जो भी डिफरेंट डिफरेंट आपके पास हम कह सकते हैं प्लेटफॉर्म्स है, जैसे IEX भी एक प्लेटफॉर्म ही है, तो उनको सरकार वो प्लेटफॉर्म पे प्राइस बताएगी।
अब जैसे दोस्तों यहाँ पर सरकार प्राइस बताएगी तो इसका मतलब ये है कि जो प्राइस डिस्कवरी है वो गवर्नमेंट कर रही है। पहले कौन कर रहा था? IEX कर रहा था। अब जैसे ही दोस्तों प्राइस डिस्कवरी का इनका जो एक मेजर कंपनी के पास हम कह सकते हैं अभी चीज़ है, वो जैसे हाथ से निकल जाएगी, ओवरऑल कंपनी की मार्केट की जो मोनोपोली है इस IEX की वो पूरी चले जाएगी। एग्जैक्टली वही हो रहा है। IEX याद रखिएगा मार्केट लीडर है किसमें, highest in volume terms in terms of power trading. Market coupling क्या होगा, वॉल्यूम कम कर देगा सिग्निफिकेंट मैनर में IEX के लिए, और ये भी दूसरे पावर ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म जैसा बेसिकली बनता हुआ नजर आ जाएगा, ये एनालिस्ट का मानना है। और ये ही दोस्तों आज का रीज़न था कि स्टॉक में इस प्रकार की बड़ी गिरावट हमको देखने को मिली, स्टॉक में भारी गिरावट देखने को मिली। नुवावा ने भी दोस्तों ब्रो, अ, यहाँ पर जो टारगेट था IEX पे वो करीबन एक सौ सत्ताईस रुपये का कर दिया, और इसीलिए यहाँ पर हम कह सकते हैं IEX के अंदर जो मेजर, अ, हम कह सकते हैं हेडविंड से जो भी फेस हो रहे हैं फ्रॉम द थ्री फैक्टर्स है। पहला फैक्टर यही है कि इंप्लीमेंटेशन हो सकता है मार्केट कपलिंग का, दूसरा ये है कि हाई पावर प्राइस ड्रिवन जो शिफ्ट है वो इनके यहाँ से चले जाएगा क्योंकि इनकी वॉल्यूम सारी जाती हुई नजर आएगी, और तीसरा लगातार कंपटीशन यहाँ पर अब बढ़ता हुआ नजर आ जाएगा क्योंकि अगर दोस्तों यहाँ पर सरकार बना देगी अपने आप को एक प्लेटफॉर्म तो बाकी और एंटिटीज़ का आना बिल्कुल आप मान के चलिए तैयार रहिएगा, बाकी और एंटिटीज़ भी आपको आती हुई देखने को मिलेगी जो इसका फ़ायदा उठा सकती है, because एक जगह बन जाएगी। IEX तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन जब दूसरे सारे प्लेयर्स भी आना चालू हो जाएंगे तो नो डाउट कंपनी की वॉल्यूम्स आपको और कम होती हुई नजर आएगी। तो ये सारे दोस्तों बाजार के डर है जो हम कह सकते हैं बाजार, अ, इस स्टॉक को आज नीचे लेकर आया और जिस तरीके से शेयर नीचे गया है, अगर ये ख-, रहता है तो बिल्कुल कंपनी के लिए एक बहुत बड़ा नेगेटिव है, जिससे कंपनी के वॉल्यूम्स पे, कंपनी के रेवेन्यू पे, कंपनी के प्रॉफिट पे, सब पे बड़ा इंपैक्ट देखने को मिलेगा। वैसे फ्रेंड्स कंपनी ने आज एक मेजर अनाउंसमेंट भी कर दी है कि कंपनी की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग होने वाली है ऑन थर्सडे ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। इसमें क्या होगा, इसमें दोस्तों कंपनी अपने फाइनेंशियल रिजल्ट यानी क्यू थ्री के नंबर्स पेश करती हुई नजर आएगी। तो 25 तारीख वो होने वाली है, 25 जनवरी, जब कंपनी अपने थर्ड क्वार्टर के नंबर्स पेश करेगी। दूसरा कंपनी ने यह भी बताया कि कंपनी डिविडेंड भी देती हुई नजर आएगी for the declaration of interim dividend, और ये कंपनी ने भी कहा है कि if any approved will be Saturday third February, मतलब जो आपको डिविडेंड है वो 3 फरवरी तक मिल भी जाएगा। तो ये भी इंपॉर्टेंट डेट है, दो डेट्स को याद रखना है आपको। एक तो है दोस्तों 25 जनवरी जब कंपनी के थर्ड क्वार्टर के नंबर्स आते हुए नजर आएंगे, और तीसरा ये थर्ड फरवरी जब आपको डिविडेंड आपका मिलता हुआ नजर आएगा, यानी 25 जनवरी को कंपनी नंबर्स के साथ साथ डिविडेंड भी अनाउंस करती हुई नजर आएगी। तो नंबर्स देखना तो बहुत इंटरेस्टिंग होगा ही, लेकिन डिविडेंड भी कंपनी के द्वारा दिया जाएगा तो वो भी देखने वाली बात ज़रूर होने वाली है। सो अगर आप IEX की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस देखेंगे तो मतलब कंपनी बढ़िया कर रही है। अगर आप लगातार ग्रोथ देखेंगे तो ग्रोथ है ज़रूर। देखिए, अ, मार्च 2022 में जो कंपनी ने 426 करोड़ का सेल किया था, उसके सामने कंपनी ने 2023 में मात्र 401 करोड़ का सेल ही किया, तो वहाँ पर ग्रोथ देखने को नहीं मिली क्योंकि लगातार हर समय दोस्तों कंपनी का जो रेवेन्यू है वो तेज़ी से बढ़ रहा था, बट उस समय नहीं बढ़ा। बट जो कंपनी के मार्जिन है वो भी ऑलमोस्ट 84% तक रहे। कंपनी का जो मुनाफा था वो करीबन टू हंड्रेड करोड़ पर आया था इस साल, जो पहले करीबन 303 करोड़ था, उससे पहले 213 करोड़, उससे पहले 178 करोड़। तो देखिए एक बहुत अच्छा बिजनेस हम कह सकते हैं IEX का था, बट वो अच्छा बिजनेस तब तक ही है जब देखिए इनके पास सारे बेनिफिट्स हो। वो बेनिफिट अगर चल जाएंगे तो फिर वो बिजनेस उतना अच्छा नहीं दिखेगा। एग्जैक्टली वही देखने को मिल रहा है। इसीलिए दोस्तों अगर हाल फिलहाल में आप देखेंगे तो कंपनी के जो सेल है वो ठीक ही रहे, ऑलमोस्ट 109 करोड़ पे कंपनी ने सितंबर के क्वार्टर में पेश करी थी। इस बार देखना ही होगा कि कितने कंपनी के आ, कैसे नंबर्स निकल कर आते हैं। वैसे अगर दिसंबर के नंबर्स की हम बात करें तो दिसंबर के नंबर्स ठीक ठाक ही आते हैं कंपनी के, ऐसा नहीं कि बहुत बड़ी बढ़त देखने को मिलती है, बट हाँ सितंबर के मुताबिक कंपनी का दिसंबर क्वार्टर ठीक ही रहता है। तो ये देखते हैं कि हाँ किस प्रकार से कंपनी का यहाँ पर नंबर्स निकल के आते हैं, मार्जिन किस तरीके के निकल कर आते हैं। ऑलमोस्ट 85% के मार्जिन कंपनी ने रिपोर्ट किए थे दोस्तों सितंबर के क्वार्टर में, जो अपने आप में काफ़ी शानदार थे और जो कंपनी का मुनाफा था वो 83 करोड़ तक नजर आया। तो इस बार जब नंबर्स निकल के आएंगे तो हमको और क्लैरिटी देखने को मिलेगी। बट ये है कि हाँ कंपनी की मैनेजमेंट की कमेंट्री भी समझ में आनी चाहिए कि कंपनी को क्या लगता है ये जो डिसीजन हो सकता है सरकार का, इससे कंपनी को कितना चैलेंज फेस करना पड़ेगा। ये I think company की जब खुद की कमेंट्री निकल कर आएगी तो उससे ज़्यादा क्लियर हमको एक विजन देखने को मिलेगा। बट अगर बात करें स्टॉक की अब टेक्निकली, अब स्टॉक में देखिए इंपॉर्टेंट क्या है कि कम से कम अपने लेवल्स को रिस्पेक्ट करें। अगर दोस्तों यहाँ पर गिरावट हमको हावी होती हुई नजर आती है तो एक सौ सोलह रुपये जो इसका बावन हफ्तों का लो है, एक सौ बीस रुपये आप मान लीजिए राउंड ऑफ करके, वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के तौर पे काम करेगा, because हमने वहाँ से स्टॉक में एक बाउंस बैक देखा था। बट ये बात ध्यान रखिए, अगर कोई नेगेटिव न्यूज़ फ्लो होता है तो बहुत बार सपोर्ट रेजिस्टेंस कुछ काम नहीं आते, because जब भी कोई न्यूज़ फ्लो होगा तो दोस्तों स्टॉक उसके बेसिस पर चलता हुआ नजर आता है। एग्जैक्टली वैसा ही हमको देखने को आज भी मिला है। बट ये बात ज़रूर है कि स्टॉक में जो तेज़ी है उसकी एक्सपेक्टेशंस अभी ज़्यादा नहीं है, because negative news flow ज़्यादा है, कोई पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो ऐसा है नहीं। हाँ, अगर गवर्नमेंट ऐसा कहती थी कि हमारा कोई विचार नहीं है ऐसा अभी और बातचीत हुई है तो हो सकता है कि देखिए स्टॉक वापस से तेज़ी से रिकवर भी कर जाए। बट क्योंकि देखिए आज खुद यूनियन मिनिस्टर का ही हमको इंटरव्यू देखने को मिल गया, तो ऐसा लगता है कि सरकार अब बिल्कुल फाइनल स्टेज पर आ चुकी है, because ऐसा नहीं कि मार्केट कपलिंग की खबर आज निकल कर आई है, पहले भी आ चुकी है। बट टेक्निकली अगेन एक सौ बीस रुपये का सपोर्ट लेवल है, जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। बाकी one hundred and seventy four rupees का इसका रजिस्टेंस है, जहाँ से स्टॉक अभी पलटता हुआ नजर आया। वो रजिस्टेंस एक बार निकलता है तो फिर हमको बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी। बट ठीक है, देखना यही होगा कि वो कब होता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। बाकी आप लोगों का क्या व्यू है IEX को लेकर comment सेक्शन में जरूर बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.